सब्सक्राइब दूस्तों तो स्वागत है फिर से आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल टैकी द्विंदर में तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हमने एंगुलर में अलग-लग तरह से कॉंपोनेंट्स मनाए थे तो आज हम देखेंगे कि अगर हमें डेटा बाइंडिंग की जरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूर करते हैं तो आपने देखा होगा कि उसमें एक template file generate होती है जो html file होती है तो वो html file हमारे लिए एक view का काम करती है एक ऐसा view जिससे हम data ले भी सकते हैं और उसको data send भी कर सकते हैं अपनी file से तो data winding का basically काम क्या है कि हम अपना जो page है उसे हमेशा up to date रखेंगे means जैसे भी हमारी application की state change होगी वैसे ही हमारा page भी साथ ही साथ में update होता रहेगा यह है कि हमें manually उसे refresh नहीं करना पड़ेगा हम data get भी कर सकते हैं और data set भी कर सकते हैं वीज हमें just source specify करना होगा कि कहां से data लेना है कैसे send करना है या receive करना है और हम data binding के जरीए बहुत सी चीज़ें set कर सकते हैं example के तौर पर अगर हमारे पास कोई image set करनी है हमने किसी control जो image control है उसमें तो आप मान लीजे उस image का path source भी हम specify कर सकते है with the help of data binding और यहां तक के run time पे उसे change भी किया जा सकता है हम button की state का पता चला सकते हैं कि button click हुआ है या नहीं हुआ है या double click हुआ है मिस जैसे हम event handling करते ही हैं वही चीज जो के otherwise java script के थूँ अगर करनी पड़े तो काफी मुश्किल है हो तो जाती है मट हमें ज्यादा उसमें code लिखना पड़ता है और अगर data किसी particular user को दिखाना है या उससे हमने get करना है तो उस काम के लिए भी हम क्या कर सकते हैं data binding को ही use कर सकते हैं मिस हम user से data ले भी सकते हैं और user को data दिखा भी सकते हैं यह नहीं है कि सिर्फ एक ही काम होगा तो इसका मतलब है data two way भी हो सकता है और one way भी हो सकता है तो चलिए बढ़ते हैं अगले topic में के data binding actual में होती कितनी तरह की है तो angular basically आपको क्या provide करता है तीन category provide करता है data binding की और वो भी किस चीज़ पे dependent है data के flow पे तो हमारे पास कौन कौन सी file थी जो ts file थी उससे हमने देखा था interpolation के जरीए हमने data send किया था वो भी एक तरह की data binding ही थी तो view हमारा क्या है हमारी html की file है जिसे हम template कहते हैं तो source कहां पे हम specify करते हैं तो पहली तो भी हो गई हमारे पास data binding के type जो source से हमारे view की हो जाएगी कि हम data को सिर्फ देखेंगे दूसरी हो सकती है कि हमारे view से source की और आए ठीक है means हमारी html file है जो template file है वहां से data source की और आएगा तो एक होती है two-way sequence means इसमें data आ भी सकता है source से और source की और को data वापिस जा भी सकता है means दोनों काम इखटे हो सकते हैं जैसे हम event handling के थूँ से handle कर सकते हैं basically तो चलिए आगे देखते हैं फिर so first type आगे भी हमारे पास data binding की वो है one way from data source to view target तो हमारे view की और को हम क्या करेंगे data send करेंगे अपनी ts file से या का legs data source से तो हम कौन-कौन सी चीज़ें उसमें use कर सकते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ें को change कर सकते हैं उसमें तो सबसे पहले interpolation को हम use कर सकते हैं दूसरे नंबर पर हम properties की values को change कर सकते हैं तीसरे नंबर पर हम attributes की values को बदल सकते हैं data पहेज सकते हैं classes बदल सकते हैं styles बदल सकते हैं बट इसमें भी एक important बात जाद रखने वाली है जो मैं last में बताऊंगा तो सबसे पहले syntax देख लेते हैं तो interpolation के लिए syntax जो है वो ये वाला है कि हमने double curly brackets शुरू करनी है और double curly brackets को बंद करनी है मैंने पहले भी एक lecture में बताया था कि हम ये चीजे change भी कर सकते हैं तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिया तो वो भी देख सकते हैं तो इसका link मैं उपर दे दूँगा तो दूसरी चीज आगी कि properties, attribute, class and style को कैसे value supply करनी है उसके लिए मैं use करूँगा square brackets means यहां से हमारे data source से view की ओर data जा रहा है तो इसे हम क्या कहते हैं जो square bracket है box syntax तो जैसे लिखा ही है source to view हम data को transfer करेंगे तो next आगे है type हमारे पास one way data binding जो के हमारे view target से data source की ओर जी हां पहले था source से target जो था हमारा वो था view अब उल्टा है view target से हमारे data source की ओर data आएगा तो इसके लिए हम basically क्या use करते हैं हमेशा events ही use करते हैं और events अगर हमने angular में specify करने हैं तो उसके लिए use होता है parenthesis जिसे हम ज़्यादतर क्या कहते हैं जाना syntax भी कहते हैं तो साथ में उसके होगी statement कि कौन सी चीज को हमने कौन से function को execute करना है तो बहुत ही simple है हम practically ज़रूर देखेंगे कैसे इसे solve करना है तो बस आगे बढ़ते हैं तीसरी type की और जिसे हम कहते हैं two way data binding तो इसमें दो चीज़ें आ जाती है event and property ठीक है पीछे था कि सिरफ event उससे पीछे था हमारे बास properties भी थी और भी चीज़ें थी interpolation हो गयरा तो यहां दो चीज़ें का mixture आ गया है तो एक आ गया भी हमारा event जो के है banana syntax हमारा और दूसरी आगे इसके इस side पे हमारे square bracket जिसे हम बोलते हैं box syntax जब दोनों को एकठा कर देते हैं तो वो बन जाता है two way data binding कि हम data send and receive दोनों ही कर सकते हैं तो basically इसे क्या कहते हैं banana in the box syntax तो यह एक तरह की two way data binding है कि data send and receive हम दोनों कर सकते हैं यहां पे event भी काम करेगा और event के साथ साथ एक value भी update होगी तो चलिए आगे बढ़ते हैं so next important चीज है हमारे पास html के attributes and document object model की properties so पहली चीज जो हमेरे लिए याद रखने वाली है कि जब भी हम angular में काम कर रहे होते हैं तो basically हम सभी confused देते हैं कि हम html के attributes को use कर रहे हैं कि document object model की properties को तो यहाँ पर यह बात बिलकुल clear है कि हम हमेशा document object model की properties को ही use कर रहे होते हैं हमेशा क्योंकि basically हम document object model के जरिये ही हमारे document में जो भी हमारे elements हैं उन्हें access कर पाते हैं अगर हमारे पास किसी भी तरह के attribute का नाम हमारे document object model की properties से match भी करता है तब भी हम उस time पे भी दो different जीजों को use कर रहे होते हैं क्योंकि attributes अलग होते हैं document object model की properties अलग होती हैं तो अगले point में यह clear है कि html के attributes को सिर्फ कभ यूज किया जाता है elements को initialize करने के लिए या directives की जो state होती है उन्हें initialize करने के लिए इसे use किया जाता है starting में means जब start होता है हमारा html build होना जो html का template है तब भी attributes को use किया जाता है उसके बाद सारा काम document object model का होता है तो directives भी हम detail में पढ़ेंगे आगे तो जब हम data binding यूज कर रहे होते हैं basically हम हमेशा exclusively ही document object model की properties के साथ ही काम कर रहे होते हैं और कहीं भी नहीं या इसके इलावा हम जो हमारे objects होते हैं target उनके events को use कर रहे होते हैं properties या event इन दोनों चीज़ों को हम हमेशा use करते हैं जब हम बात कर रहे होते हैं data binding की तो इससे आगे हम देखेंगे कि इन सभी topics को हम practically कैसे perform करेंगे तो आज की इस video के लिए इतना ही तो मिलते हैं next video में क्योंकि practically अगर अभी इस video में हम करके देखेंगे तो हमारा topic जो है video काफी लंबी हो जाएगी तो मैं पूरी कुशिश करता हूँ कि जो lectures हैं वो short से short रहें तो मिलते हैं next video में तो अगर आपको मेरी ये video अच्छी लगी है तो इस video को like and share जूर करें और इस channel को subscribe करना दोस्तों मत भूले धन्यवाद